नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के यूट्यूब चैनल पर। तो अभी भी finland के कुछ प्रोग्राम ओपन हैं। कौन-कौन से प्रोग्राम ओपन हैं उनके बारे में मैं वन बाय वन डिस्कस करूंगा। बट finland या finland से अलावा भी किसी कंट्री में जाना है तो रिसर्च ज़रूर करें। फ़ॉरेन की लाइफ बहुत टफ है, जॉब्स की अवेलेबिलिटी नहीं है किसी भी कंट्री में जाते ही। आपको दो दो तीन तीन साल लग सकते हैं वहाँ पर सेटलमेंट होने के लिए। किसी भी कंट्री में जाने से पहले पूरी रिसर्च करें। वो टाइम चला गया कि वहाँ जाते ही हम अपने पैसे कमाएंगे, tuition fees निकालेंगे, वो किसी भी कंट्री में सिचुएशंस नहीं है। तो finland में अगर आपने जाना है तो हमारी दो डेडिकेटेड playlist हैं, study in Finland, success story of Finland. उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगाए हैं, वहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी। उन वीडियोस को वॉच करें, उसके बाद डिसीजन लें कि आपने अपना केस कौन से कंसल्टेंट के थ्रू अप्लाई करना है, तो क्या हमें finland जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ से मिल जाएगी। तो प्रोग्राम कौन-कौन से ओपन है? Bachelor के एक यूनिवर्सिटी के पोर्टल ओपन है, उसमें Bachelor के प्रोग्राम्स की अवेलेबिलिटी है, बट उसमें कंडीशन क्या है कि आपके पास आइल्स होना चाहिए सिक्स बैंड, जहाँ आपके पास पीटी फिफ्टी फाइव है तो आप उस यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं, उसकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है। बट वो यूनिवर्सिटी आपको admission on the basis of entrance exam देगी। वो यूनिवर्सिटी का entrance exam होगा, अगर आप उसको ब्रेक करते हैं तो आपको उस यूनिवर्सिटी से admission आ सकता है। और इसके अलावा जिन्होंने finland में nursing करनी है, nursing करने वाले स्टूडेंट्स के लिए through SAT without entrance exam admission मिल सकता है, बट स्टूडेंट के पास एस ए टी सैट होना ज़रूरी है, जिसमें उसके मिनिमम 500 नंबर हैं, तो वो finland में nursing में डायरेक्टली admission ले सकता है थ्रू सैट। तो मैंने अभी इस वीडियो में बता दिए हैं जिनके स्टिल पोर्टल ओपन है। एक तो आपके पास nursing है, nursing में कैसे Direct Admission ले सकते हैं। दूसरा Bachelor के कुछ प्रोग्राम्स हैं, थ्रू उनका entrance exam है यूनिवर्सिटी का। तीसरा हमारे पास फ्री vocational program है जो इनसाइड finland में स्टूडेंट्स हैं, जहाँ जो नॉन यूरोपियन स्टूडेंट हैं आउटसाइड यूरोप से हैं। तो ये मैंने चार ऑप्शंस बता दिए हैं जिनके पोर्टल ऑलरेडी ओपन है। और लास्ट जो ऑप्शन है वो है पाथवे। पाथवे का भी ऑप्शन स्टिल ओपन है। ये पाथवे इतना लुक्रेटिव है, ये पाथवे आप इनसाइड finland में जाकर कर सकते हैं। इसका ड्यूरेशन फाइव मंथ का है।
इवन इस पाथवे में कुछ क्लासेस आपको ऑनलाइन लगानी पड़ेंगी। ये पाथवे किन के लिए हैं? उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जिनका डायरेक्टली एडमिशन नहीं आ पा रहा है वहाँ की बैचलर डिग्रीज में। वो अकेडमिक वाइज वीक हैं जहाँ आइल्स वाइज वीक हैं, तो उनके लिए this is very lucrative pathway programs. तो मैं सब स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा जो स्टिल Finland में पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं इन प्रोग्राम्स के जिनके पोर्टल ओपन है, वो इमीडिएटली संपर्क करें। इवन जो स्टूडेंट ऑलरेडी हमारे साथ रजिस्टर्ड हैं, अगर वो चाहते हैं इन प्रोग्राम्स में भी हम उनका अप्लाई करें, वो भी हमें टेक्स्ट मैसेज हमारे जो नंबर मेंशन है स्क्रीन पर वहाँ पर करें, तो उनके भी हम इमीडिएटली अप्लाई करेंगे। और कौन से स्टूडेंट जो ऑलरेडी इनसाइड Finland में हैं, जो वहाँ पर फ्री में एजुकेशन ढूंढ रहे हैं, जो ऑलरेडी Finland में पहुँच चुके हैं, वो चाहते हैं कि अभी हम Finland में कौन सा ऐसा प्रोग्राम कर लें जिसमें उनकी tuition fees ना लगे। तो इनसाइड Finland वाले स्टूडेंट्स को भी मैं मोस्ट वेलकम करता हूं कि वहां की एक यूनिवर्सिटी स्टिल ओपन है, सॉरी यूनिवर्सिटी बता दिया, वोकेशनल सेंटर स्टिल ओपन है, जिसमें आप अपने लक को ट्राई कर सकते हैं। अगर आप उनके इंग्लिश एग्ज़ाम को ब्रेक करते हैं तो आपकी जो एजुकेशन है फ्री ऑफ कॉस्ट Finland में हो सकती है। तो फोर्थ प्रोग्राम कौन सा है? उन बच्चों के लिए जो आउटसाइड Finland में है, मतलब इंडिया में है या किसी भी नॉन यूरोपियन कंट्री में है, Finland में वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए जाना चाहते हैं, आपके पास डुओलिंगो 85 है तो आप वोकेशनल फ्री वाले प्रोग्राम में भी अप्लाई कर सकते हैं। ये चारों के चारों प्रोग्राम्स की स्टिल अवेलेबिलिटी है अगर आपकी डेस्टिनेशन Finland में स्टडी करने की है। आप Finland में अपनी स्पाउस डिपेंडेंट बच्चों को भी साथ में ले जा सकते हैं। तो Finland के अलावा भी मेरे पास बहुत सारे कंट्रीज़ के ऑप्शंस हैं। शेंगन की 29 कंट्रीज़ ऑन आवर फिंगर्स, हर एक शेंगन की कंट्री के ऊपर हमारी यूट्यूब चैनल के ऊपर प्ले लिस्टें बनी हुई हैं। अगर आपने किसी भी स्पेसिफिक कंट्री में जाना है तो वो स्पेसिफिक कंट्री की प्ले लिस्टें ज़रूर वॉच करें, उसके बाद डिसीज़न लें कि आपने जो अपना केस है कौन से कंसल्टेंट को देना है। Finland का आपका कोई वीज़ा रिफ्यूज्ड है, आपकी कोई एंट्री वहाँ से डिपोर्ट किया हुआ है, वहाँ से सप्लीमेंट्री आया हुआ है, आपका एडमिशन नहीं आ पा रहा है, फंड्स में कोई प्रॉब्लम है, तो उसके लिए भी Crown Immigration आपको गाइड कर सकता है। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.